ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरी भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको masikshivratri का उपाय बता रहा हूँ। masikshivratri के दिन कौन से उपाय करने हैं जिनसे आपकी मनोकामना पूरी होगी, महादेव प्रसन्न होकर के आपकी हर इच्छा पूरी करेंगे। आप सभी जानते हैं कि साल में दो बड़ी शिवरात्रि आती हैं और महीने में प्रत्येक महीने एक masikshivratri आती है। तो जितना महत्व उनका होता है उतना ही महत्व masikshivratri का भी होता है। masikshivratri वाले दिन उसी प्रकार से पूजा की जाती है जिस प्रकार से महाशिवरात्रि वाले दिन फाल्गुन और सावन के महीने में पूजा की जाती है जब महाशिवरात्रि आती है। पुत्र चाहिए, धन चाहिए, व्यापार में उन्नति चाहिए, नौकरी में प्रमोशन चाहिए, तो आपको masikshivratri का व्रत अवश्य करना चाहिए। masikshivratri वाले दिन जो व्यक्ति भगवान शिव की आराधना करते हैं उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। उसमें भी अगर सोमवार के दिन masikshivratri पड़े तो इसका तो महत्व भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। वैसे तो masikshivratri जब भी पड़े महत्व तो अनंत गुना होता है। सोमवार का दिन भगवान शिव का होता है तो और ज़्यादा महत्व बढ़ जाता है। इस दिन सुबह स्नान करें। स्नान करने के बाद में आप बेलपत्र ले लें, समी पत्र ले लें, तिल के दाने ले लें और चावल के दाने ले लें, गाय का दूध ले लें, घी ले लें, खीर बना करके तैयार कर लें। ये सारी सामग्री आपको एक किसी पात्र में रख लेनी है और एक चौमुखी दीपक बना के तैयार कर लेना है। थोड़ा सा श्रृंगार लेना है माता पार्वती के लिए, भगवान शिव के लिए एक अंगूछा लेना है, माता पार्वती के लिए चुंदरी लेनी है, पुष्प लेना है, सारी पूजा की सामग्री ले लें। भगवान शिव के सामने जाएंगे, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए आप भगवान शिव का अभिषेक करेंगे गाय के दूध से। सोमवार के दिन दूध से भगवान का अभिषेक करना चाहिए। गाय के दूध से और गन्ने के रस से भगवान शिव का अभिषेक करेंगे। और अभिषेक कर देने से पहले आपको अपनी इच्छा बोलनी है, अपना संकल्प करना है कि प्रभु मेरा ये नाम है, मेरा ये गोत्र है, मेरी ये इच्छा अधूरी रह रही है, ये इच्छा पूरी हो। ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाधीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। पुत्र की कामना हो, पुत्र की कामना हो तो धतूरे का फल ले आइए और उस पर चंदन लगा करके भगवान को समर्पित कर दे, पुत्र की इच्छा पूरी हो जाती है। धन की कामना है तो गन्ने के रस से भगवान का अभिषेक करें, इससे धन की मनोकामना पूरी हो जाती है। नौकरी में परेशानी आ रही है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, तो समी पत्र और बेलपत्र के साथ में 31 चावल के दाने भगवान शिव को समर्पित कर दें, मनोकामना पूरी हो जाएगी। 11 कमलगट्टा, 5 गोमती चक्र, 5 पीली कौड़ी भगवान शिव को चंदन लगा करके समर्पित कर दें और फिर इनको आप अपनी तिजोरी में या व्यापार स्थल पर रखिए। जीवन में कभी भी आपको धन की कमी महसूस नहीं होगी, हर प्रकार की मनोकामना आपकी पूरी होगी। ये उपाय बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी और प्रभावशाली हैं।
दोस्तों, अगर यह उपाय करते हैं आप तो अवश्य ही आपको लाभ मिलेगा। कई राशियाँ हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इनका योग बहुत ही अच्छा है। महाकाल भोलेनाथ की कृपा से इनकी मनोकामना पूरी होगी। अगर शरीर में कोई परेशानी रहती है, किसी भी प्रकार की परेशानी है, तो एक रुद्राक्ष ले आइए पंचमुखी। पंचमुखी रुद्राक्ष को ला करके आपको भस्मी में डाल देना है। भस्मी लें, भगवान को जब चढ़ाएं, भस्मी आपको ले लेनी है और उसमें वो है रुद्राक्ष आपको डाल देना है। उसके बाद में वह रुद्राक्ष 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करके शिवलिंग पर आपको चढ़ा देना है। और जब आप भगवान की पूजा कर लें, अभिषेक कर लें, भगवान को खीर का प्रसाद अर्पण करें, बेलपत्र समी पत्र भगवान को समर्पित करें। उसके बाद में भगवान को अंगोछा समर्पित करें और भस्मी लगाएं। फिर आप यह रुद्राक्ष पुष्प के साथ में भगवान को समर्पित कर देना। उसके बाद में माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करना है और माता पार्वती से धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करनी है, अखंड सौभाग्य प्राप्ति के लिए व संतान प्राप्ति के लिए प्रार्थना करनी है। इससे मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। ये उपाय बहुत ज़्यादा चमत्कारी है, प्रभावशाली है। इन उपायों को करने से व्यक्ति के जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाते हैं। दोस्तों, मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। तो भोलेनाथ की कृपा से आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। मासिक शिवरात्रि के प्रथम पैर शाम के प्रदोष काल में आप भगवान शिव को 11 बेलपत्र और 11 समीपत्र समर्पित करें, अपनी इच्छा बोल करके। जो भी आपके मन में कामना है, 11 बेलपत्र और 11 समीपत्र भगवान को समर्पित कर दें। भस्मी में चंदन मिला करके, भस्मी आपके पास है, भस्मी में चंदन मिला करके भगवान शिव को समर्पित कर दें। उससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। जो भी उपाय कर रहे हों, पूरे भक्तिभाव के साथ में, पूरी श्रद्धा के साथ में आपको उपाय करना है। भाग्य आपका जरूर बदलेगा। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी इच्छा जरूर बोलें और ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।